दिली के केजरिवल सरकार ने बड़ा फैस्टा लेते हुए विधायक फंड को चार करोड से बढ़ा खर दस करोड कर दिया है दिली सरकार ने कैबिनेट मीटिंग में ये बड़ा फैस्टा लिया कॉंग्रस के वरिष्ट नेता और कनाट्र के उपमुख्य मंत्री जी परमेश्वन ने अवैद रूप से रह रहे है बांगलादेशी नागरीकों को वापस उनके देश भेजने की वकालत की है उन्होंने कहा कि हमने जाच की है बांगलूरू में कई सारे बांगलादेशी रह रहे हैं हम उन्हें वापस भेज रहे हैं साथ ही उनका कहना है कि वैद दस्ता वेजो के बिना कोई भी बांगलूरू में नहीं रह सकता कॉंग्रेस के रश्ट्री अध्यक्ष ने बीजेपी और आरेसेस पर बड़ा हमला बुला है उन्होंने कहा कि बीजेपी और आरेसेस की मान सकता है कि केवल पुरुष देश दलाएं मद्रप्रदेश में चक्रवाती हवाओं के साथ मान सून पर इसका असर देखने को मिल सकता है राजधानी भूपाल सहत कई शेत्रों में सुबह से ही हलके बादल चायफ हुए थे मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटों में बोचारे हो सकती है मद्रप्रदेश में शिक्षा का मंदिर शराबियों का ड़ बन गया है शोपूर में शहर के बीचों बीच प्राथ में केंद्र बना हुआ है जोहाँ पर 102 शात्र चात्राएं पढ़ने के लिए आते हैं लेकिन डरे और सहमे उन्हें डर शिक्षिकों का नहीं शिक्षकों का पायजुत की गई जिसमें निर्णे लिया गया है कि अगर डॉक्ट्रों को साथ पावीतन बान चाहिए तो उन्हें प्राइवेट प्रैक्टिस बंद करनी होगी जिला पंचाय सदस के उपचुनाव में राउशेटर से उमीदवार रहे जीतू ठाकूर को मिली बड़ी जीत के शिल्पकार बने हैं जीतू पच्वारी पच्वारी इस पूरे चुनाव में किंग मैकर बन कर उप रहे है मुद्प्रदेश में नगरी निकाय चुनाव में कॉंग्रिस ने भाजपा का सूपड़ा साप करते हुए 14 मैं सी 9 सीटों पर कब्ज़ा जमाया है वही विधान सबच्वारी चुनाव से पहले कॉंग्रिस के लिए बड़ी जीत मानी ज़ा रही है विधान सबच्वारी चुनाव से पहले इस जीत के बाद बीजेपी के माथे पर चुन्ता की लकीरे साप देखी जा रही है मंगलवार को एंदौर में जिला प्रश्वासन की जनसुनवाई हुई जनसुनवाई के दोरान बड़ी संख्या में लोग कलेक्चोर कारेले में अपनी समस्या लेकर पहुँचे थे नगनिगम कारेकर्था के यहां लोकायुक्तो की कारवाई होने के बाद कॉंग्रिस ने अब निगम के बड़े अधिकारियों पर भी सवाल या निशान खड़े किये हैं नेदाप्रतिपक्षफोजिया शेख ने मांग की है कि निगम के बड़े अधकारियों पर भी जाच होनी चाहिए निगम में व्याप्त धश्टचार को सामने लाने के लिए झाल